को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो गया है। खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर डॉक्टर्स अलर्ट हो गए हैं और सस्पेक्टेड को तत्काल ही आइसोलेट कराए जाने के निर्देश दिए गए हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर मॉनिटरिंग पर लगाई गई टीमें, कॉन्टैक्ट में आए लोगों को रखा जाएगा 21 दिन आइसोलेट। अभी तक नहीं है Agra में मंकी पॉक्स का मरीज और मंकी पॉक्स को लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट है। खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर डॉक्टर्स अलर्ट हो गए हैं। खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर डॉक्टर्स अलर्ट हो गए हैं। फिलहाल यह अहम खबर आपको हम बता रहे हैं, जहां पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर मॉनिटरिंग पर रोक लगाए जाने की बात सामने आई है और कॉन्टैक्ट में आए लोगों को रखा जाएगा 21 दिन आइसोलेट। तो कॉन्टैक्ट में आए लोगों को 21 दिन के लिए आइसोलेट रखे जाने की बात सामने आई है और अभी तक Agra में मंकी पॉक्स का मरीज नहीं है, लेकिन सतर्कता लगातार बरती जानी शुरू हो चुकी है। मंकी पॉक्स को लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट नजर आ रहा है। Agra से खबर है।
मंकी पॉक्स वायरस जो है, इसमें इससे इन्फेक्टेड जो लोग होते हैं उनमें बॉडी में इचिंग वगैरह, स्किन की प्रॉब्लम आने लगती है और ख़ास खुजली, मतलब खुजली बहुत ज़्यादा होती है, इन्फेक्शन वो होने लगता है, उसे इरिटेशन होता है काफ़ी। तो मेनली बचाव इसका यह है कि उसके कांटेक्ट में किसी को ज़्यादा नहीं आना है और मेनली ये जो है, जो बाहर से, जो अदर कंट्रीज़ से जो इंटरनेशनल हमारी फ़्लाइट्स हैं, वहाँ पे जो लोग आ रहे हैं उसमें इसकी स्क्रीनिंग के लिए व्यवस्था की गई है और इसके लिए।
तो हमारे साथ हमारे संवाददाता सचिन गुर्जर जुड़ चुके हैं। सचिन, अभी तक Agra में मंकी पॉक्स का मरीज नहीं मिला है, लेकिन सतर्कता प्रशासन की ओर से बरती जानी शुरू हो चुकी है। सचिन, आवाज पहुंच रही है आप तक?
जी बिल्कुल, आपको बता दें Agra के खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर मंकी पॉक्स को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट है और लगातार अपनी तैयारियों में लगा हुआ है।
बिल्कुल, यानी तैयारियां जो हैं वो शुरू कर दी गई हैं। सचिन, क्या Agra में कुछ विशेष तैयारियां हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं कि अभी तक कोई मरीज Agra में मंकी पॉक्स का सामने नहीं आया है, लेकिन बावजूद इसके क्योंकि Agra में कुछ पर्यटक स्थल भी हैं जिसके चलते बड़ी संख्या में विदेशों से भी लोग यहां पर आते हैं और ऐसे में सबसे ज्यादा खतरा बढ़ जाता है। तो क्या एयरपोर्ट्स पर या बाहर से आने वाले जो लोग होते हैं, क्या उन पर विशेष तौर पर नजर बनाए रखने की बात सामने आई है?
जी, Agra मुख्य चिकित्सा अधिकारी का साफ निर्देश है कि Agra के जो विभिन्न जगहों पर प्रशासन लगातार स्वास्थ्य विभाग को अलर्ट कर दिया है, क्योंकि स्कैनिंग और अन्य जो चीजों पर स्वास्थ्य विभाग लगातार ध्यान दे रहा है और लोगों को मेन चीजों का ख्याल रखा जाएगा। अभी तक कोई मरीज नहीं मिला है, लेकिन प्रशासन पूरी तरीके से स्वास्थ्य विभाग अलर्ट है।
शुक्रिया आपका सचिन हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो यह अहम खबर हमारे दर्शकों तक को हम बता दें, जहां पर Agra में मंकी पॉक्स को लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट है। मंकी पॉक्स को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने सतर्कता बरतनी शुरू कर दी है। खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर डॉक्टर्स अलर्ट दिखाई दे रहे हैं। खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में विशेष तैयारियां कर ली गई हैं। खेरागढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर डॉक्टर्स अलर्ट हो गए हैं।